और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी कुछ बाइक्स के बारे में जो आपको 1.5 लाख में On-ROAD इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर टेंथ पर आती है जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी और जिक्सर 150। दोस्तों, ये दोनों ही बाइक्स अपने सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। अगर बात करें इनके लुक्स की तो एस एफ वन फिफ्टी एक फुली फेयर्ड बाइक है और जिक्सर 150 एक टिपिकल नेकेड स्टाइलिंग वाली बाइक है। दोनों ही बाइक्स की प्राइसिंग की बात करें तो एस एफ वन फिफ्टी का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और On-ROAD आपको तकरीबन वन लाख फोर्टी एट थाउजेंड की पड़ जाती है। वहीं जिक्सर 150 का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड और On-ROAD आपको वन लाख थर्टी सेवन थाउजेंड की पड़ेगी। हालांकि बिल्ड क्वालिटी और लुक्स में ये दोनों ही बाइक्स आराम से अपने प्राइस सेगमेंट को जस्टिफाई करती हैं। दोस्तों, इंजन आपको दोनों ही बाइक में सेम देखने को मिल जाता है। 155 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 13.6 बी एच पी की पावर मिलती है और 13.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। और दोनों ही बाइक्स में आपको नंबर ऑफ गियर्स 5 अवेलेबल होते हैं। डायमेंशंस की बात करें, दोनों बाइक्स के डायमेंशंस अलग हैं। एस एफ वन फिफ्टी में आपको सेवन नाइन्टी फाइव एम एम की सीट हाइट मिलती है, 165 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर की आपको फ्यूल कैपेसिटी मिलती है और 148 केजी का इसमें आपको क्रैब वेट देखने को मिलता है। हालांकि power to weight ratio S F one fifty का उतना अच्छा नहीं है। वहीं जिक्सर 150 में आपको सेवन नाइन्टी फाइव एम एम की सीट हाइट मिलती है, 160 एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर की आपको फ्यूल कैपेसिटी मिलती है और 141 केजी का इसका क्रैब वेट है। तो यहाँ पर जो पावर टू वेट रेशो है वो जिक्सर 150 का ज़्यादा अच्छा है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको स्विंग आर्म सस्पेंशन देखने को मिलता है और दोनों ही बाइक्स में आपको सेम सस्पेंशन सेटअप देखने को मिलता है। दोस्तों, टायर्स की बात करें तो 100 सेक्शन 80 का आपको टायर फ्रंट में मिलता है और 140 सेक्शन 60 का आपको बैक में देखने को मिल जाता है। अगर बात करें ब्रेकिंग की तो दोनों ही बाइक्स में आपको standard single channel ABS available हो जाता है। बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलती है एस एफ वन फिफ्टी में, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और जिक्सर 150 में भी आपको सामने एलईडी हेडलाइट मिलती है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है। तो प्राइस के हिसाब से इस बाइक में आपको अच्छे अच्छे फीचर्स दिए गए हैं। तो ये तो थी जिक्सर एस एफ वन फिफ्टी और जिक्सर 150। नाइन्थ नंबर पर आती है एफ जी एस वर्जन 3 और एफ जी वर्जन 3। दोस्तों, ये दोनों बाइक्स भी अपने प्राइस में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और इनकी सेलिंग्स भी काफ़ी अच्छी जा रही हैं, क्योंकि यामाहा का जो इंजन होता है वो काफ़ी रिफाइन और रिलायबल होता है। इन दोनों ही बाइक्स की प्राइस की बात करें तो एफ जी एस वर्जन 3 का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख फोर थाउजेंड और On-ROAD ये आपको वन लाख नाइनटीन थाउजेंड की पड़ जाती है। वहीं एफ जी वर्जन 3 का प्राइस है one lakh two thousand ex showroom और On-ROAD ये आपको वन लाख एटीन थाउजेंड की पड़ती है। दोनों ही बाइक्स के डायमेंशंस की बात करें तो इसमें आपको सेवन नाइन्टी एम एम की सीट हाइट मिलती है, 165 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और 135 केजी इसका क्रैब वेट है और 13 लीटर्स की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है। दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन सेम है और अगर बात करें पावर टू वेट रेशो का तो दोनों ही बाइक्स में आपको अच्छा खासा पावर देखने को मिल जाता है। इंजन दोनों ही बाइक्स में आपको 149 सीसी का सिंगल सिलेंडर अवेलेबल होता है, जिसमें आपको 12.2 bhp की पावर और 13.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल हो जाता है और नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 5 अवेलेबल होंगे। दोस्तों सस्पेंशन और चैसी की बात करें तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चैसी देखने को मिलती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको seven step adjustable monocross suspension देखने को मिलता है। अगर टायर की बात करें तो सामने आपको 100 सेक्शन 80 और पीछे आपको 140 सेक्शन 60 का टायर अवेलेबल हो जाता है विद सिंगल चैनल एबीएस। आपको स्टैंडर्ड सिंगल चैनल एबीएस दोनों ही बाइक्स में देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करें बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलती है जो काफ़ी ब्राइट है, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट मिलती है और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको बल्ब में अवेलेबल हो जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं दोनों बाइक्स को लुक को देखूँ तो लुक्स भी काफ़ी अच्छा है। अगर इसके एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसा फीचर मिल जाता है और इसमें आपको मोबाइल नेविगेशन का भी सिस्टम देखने को मिलता है। तो इसमें प्राइस के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छा लुक्स, फीचर्स और रिलायबिलिटी देखने को मिल जाती है। नंबर एट पर आती है हीरो एक्सपल्स 200 और हीरो एक्सपल्स 200T। दोस्तों इन दोनों ही बाइक्स का जो कैरेक्टरिस्टिक है वो एकदम डिफरेंट है। इसका जो बॉडी टाइप है इन दोनों ही बाइक्स का वो एकदम डिफरेंट है। अगर आपको एडवेंचर पर्पस के लिए बाइक चाहिए, आपको टूरिंग करना पसंद है, ऑफ रोडिंग करना पसंद है और आपको एक अच्छा खासा राइडिंग एक्सपीरियंस गेन करना है तो फिर आपके लिए एक्सपल्स 200 काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। लेकिन अगर आपको सिटी ड्राइविंग के लिए बाइक चाहिए और थोड़ा बहुत टूर आपको करना पसंद है तो फिर आपके लिए एक्सपल्स 200T बेस्ट रहने वाली है। इन दोनों ही बाइक्स का प्राइस डिस्कस करते हैं। अगर आप एक्सपल्स 200 लेते हो तो उसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh eighteen thousand ex showroom Delhi और इसका जो ON-ROAD प्राइस है वो है वन लाख थर्टी नाइन थाउजेंड। तो इसके तकरीबन आपको ये ON-ROAD अवेलेबल हो जाती है। वहीं एक्सपल्स 200T का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड और ON-ROAD ये आपको तकरीबन वन लाख थर्टी थ्री थाउजेंड या वन लाख थर्टी फोर थाउजेंड की पड़ने वाली है। दोस्तों दोनों ही बाइक्स के डायमेंशंस की बात करें तो इन दोनों बाइक्स का डायमेंशंस चेंज है। अगर बात करें एक्सपल्स 200 की तो इसमें आपको 823 mm की सीट हाइट मिलती है जो कि थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि ये एक एडवेंचर बाइक है। 220 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। 13 लीटर्स की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 157 केजी का इसमें आपको क्रैब वेट अवेलेबल हो जाता है। वहीं एक्सपल्स 200T में आपको 800 mm की सीट हाइट मिलती है और 178 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और 13 लीटर्स की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 151 केजी इसका क्रैब वेट है। तो अगर बात करें इन दोनों बाइक्स के इंजन की, दोनों में आपको सेम इंजन अवेलेबल होता है। 199.6 सीसी का इसमें आपको oil cooled B S six compliant engine मिलता है जिसमें आपको 18.04 bhp की पावर और न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल होता है और दोनों ही बाइक्स में आपको नंबर ऑफ गियर्स फाइव अवेलेबल होते हैं। दोस्तों चैसी इसमें आपको ट्यूबुलर डायमंड फ्रेम में अवेलेबल होती है, आपको दोनों में ही यही सेम फ्रेम चैसी आपको अवेलेबल होती है। सामने आपको 37 mm के टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको 10 स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन अवेलेबल हो जाते हैं। अगर दोस्तों बात करें इन दोनों ही बाइक्स के टायर्स की, तो आपको एडवेंचर में अलग टायर देखने को मिलता है। उसमें आपको सामने 90 सेक्शन 90 का 21 इंच का टायर अवेलेबल होता है और पीछे आपको 120 सेक्शन 80 का टायर अवेलेबल होता है। वहीं 200T में आपको सामने 100 सेक्शन 80 का टायर अवेलेबल होता है और पीछे आपको 120 सेक्शन 80 का टायर अवेलेबल होता है। ब्रेकिंग की बात करें तो उसमें आपको डुअल डिस्क अवेलेबल होते हैं। सामने आपको 276 mm का डिस्क प्लेट मिलता है, पीछे आपको 220 mm का डिस्क प्लेट मिलता है। दोनों बाइक्स में आपको सेम डिस्क प्लेट मिलते हैं with standard single channel ABS। दोस्तों इन दोनों बाइक्स के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है और आपको डीआरएल मिलते हैं, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, लेकिन इंडिकेटर्स में आपको जो मिलते हैं वो आपको बल्ब इंडिकेटर अवेलेबल हो जाते हैं। तो ये तो थी हीरो एक्सपल्स 200 और हीरो एक्सपल्स 200T। नंबर सेवन पर आती है रॉयल एनफील्ड बुलेट 350 किक स्टार्ट। दोस्तों इसका सेल्फ स्टार्ट वाला वेरिएंट भी आता है, लेकिन उसकी जो प्राइसिंग है वो 1.5 लाख के ऊपर चली जाती है। लेकिन जिन भाइयों को किक स्टार्ट करना पसंद है और थोड़े पुराने लोग की बाइक चाहिए तो फिर वो रॉयल एनफील्ड बुलेट 350 किक स्टार्ट की तरफ स्विच कर सकते हैं। दोस्तों इस बाइक की प्राइस डिस्कस करें तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh thirty four thousand ex showroom Delhi और On-ROAD आपको तकरीबन वन लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड की पड़ने वाली है। दोस्तों एकदम पूरी मेटल की आपको बाइक अवेलेबल होती है, तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वो भी एकदम टॉप ऑफ द नॉच जाती है। अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प अवेलेबल होता है, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट मिलती है और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको डिसेंट बल्ब इंडिकेटर अवेलेबल होते हैं। एकदम क्लासी और रेट्रो सी ये बाइक होती है। दोस्तों अगर बात करें इसके एग्जॉस्ट की तो इसमें आपको कैटालिटिक कन्वर्टर लगा दिया गया है, जिसके कारण इसकी जो आवाज़ है वो और भी ज़्यादा कम हो चुकी है। लेकिन आप आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगवाकर बुलेट की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हो, क्योंकि बुलेट की आवाज़ के बिना बुलेट बुलेट नहीं लगती है। दोस्तों बात करें इसके डायमेंशंस की तो इसमें आपको 800 mm की सीट हाइट मिलती है, 135 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 191 केजी का क्रैब वेट है और इसमें आपको जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है वो आपको 13 लीटर्स की मिलती है। अगर इंजन की बात करें तो 349 सीसी का single cylinder air cooled F I B S six compliant engine आपको अवेलेबल होता है, जिसमें आपको 19.36 पी एस की पावर और 28 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों चैसी इसमें आपको single down tube chassis available होती है, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको twin shock absorber with five step adjustable pre loaded suspension आपको अवेलेबल हो जाता है। अगर ब्रेकिंग की बात करें तो इसमें आपको डुअल डिस्क अवेलेबल हो जाती है with standard single channel ABS। तो ये तो थी रॉयल एनफील्ड बुलेट 350 किक स्टार्ट। अब बात करते हैं सिक्स्थ नंबर की बाइक की, वो है अपाचे आरटीआर 160 दोस्तों, ये जो बाइक है ना, ये अपने सेगमेंट के हिसाब से ना आपको काफ़ी अच्छा लुक्स ऑफर कर देती है। हालांकि ये बाइक उतनी बुरी नहीं है, सालों से टीवीएस की ये बाइक चलती आ रही है और अभी भी इस बाइक की जो सेलिंग्स हैं वो काफ़ी बढ़िया चल रही हैं। दोस्तों, इसका लुक भी काफ़ी अच्छा है। अगर इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करूँ, सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प अवेलेबल होता है, ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट अवेलेबल होती है विथ बल्ब इंडिकेटर। इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर नहीं मिलते हैं, इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर अवेलेबल होते हैं। इसकी प्राइस डिस्कस करें तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख सिक्स थाउजेंड और On-ROAD ये आपको तकरीबन वन लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड की पड़ जाती है। दोस्तों, इसके डायमेंशंस की बात करें तो इसमें आपको 790 mm की सीट हाइट मिलती है, 180 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 139 केजी इसका क्रैब वेट है और इसमें आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी अवेलेबल हो जाती है। इंजन देखा जाए तो इसमें आपको 159 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine मिलता है, जिसमें आपको 15.1 बी एच पी की पावर और 13.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल हो जाता है और आपको 5 स्पीड गियरबॉक्स का ट्रांसमिशन इस बाइक में अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों, अगर देखा जाए पावर टू वेट रेशो को तो इस बाइक का जो पावर टू वेट रेशो है वो काफ़ी अच्छा है। 160 सीसी के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी पावर इस बाइक में देखने को मिल जाती है। जैसे इसमें आपको डबल क्रेडल स्टिफ फ्रेम में अवेलेबल होती है, सामने आपको telescopic with hydraulic damper suspension मिलता है और पीछे आपको monotube inverted gas filled shock absorber suspension available हो जाता है। अगर बात करें इस बाइक की ब्रेकिंग की तो ये बाइक आपको single disc with single channel ABS में भी अवेलेबल हो जाती है, नहीं तो फिर ये बाइक आपको dual disc with single channel ABS में भी अवेलेबल हो जाती है। नंबर फिफ्थ पर आती है हीरो एक्सट्रीम 160R। दोस्तों, इस बाइक का जो लुक्स है नेकेड स्टाइलिंग में वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अगर मैं इसको कंपेयर करूं और दूसरी 160 सीसी की नेकेड बाइक से तो मुझे इस बाइक का लुक स्पेशली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसके जो टैंक फ्लैप्स हैं वो एकदम नए डिज़ाइन के हैं और बाइक को एकदम सुंदर लुक देते हैं। अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है जो कि अच्छे खासे ब्राइट है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको एलईडी में अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पर हीरो ने क्वालिटी को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। दोस्तों, इस बाइक की प्राइसिंग की बात करें तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख टेन थाउजेंड और On-ROAD आपको तकरीबन वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड की पड़ जाती है। डायमेंशंस की बात करें तो 790 mm की इसमें आपको सीट हाइट मिलती है, 167 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 138 केजी का इसमें आपको क्रैब वेट अवेलेबल हो जाता है। इंजन इसमें आपको 163 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 15 बी एच पी की पावर और 14.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है और इसमें आपको जो नंबर ऑफ गियर्स मिलते हैं वो आपको 5 अवेलेबल होते हैं। बात करें इसके चैसी की तो इसमें आपको ट्यूबुलर डायमंड फ्रेम चैसी देखने को मिलती है। सामने आपको telescopic with anti friction bush suspension मिलता है और पीछे आपको 7 step rider adjustable monocross monoshock suspension देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करें इसके टायर की तो सामने आपको 100 सेक्शन 80 का टायर अवेलेबल होता है और पीछे आपको 130 सेक्शन 70 का टायर अवेलेबल होता है with standard single channel ABS और ये बाइक आपको सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क में भी अवेलेबल हो जाती है। अगर बात करें इसके माइलेज की तो आप इस बाइक से आराम से 45 टू 50 के तक का माइलेज गेन कर सकते हो, क्योंकि हीरो की बाइक्स काफ़ी अच्छा माइलेज निकाल कर देती हैं। तो ये तो थी हीरो एक्सट्रीम 160R। नंबर फोर पर आती है T V S Apache R T R one sixty four V. दोस्तों ये जो बाइक है ना वो अपने लुक्स, फीचर्स और परफॉर्मेंस को लेकर काफ़ी बढ़िया सेल कर रही है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसमें आपको दो वेरिएंट अवेलेबल होते हैं, पहला सिंगल डिस्क और दूसरा डुअल डिस्क। सिंगल डिस्क का प्राइस है one lakh seven thousand ex showroom Delhi और ON-ROAD ये आपको तकरीबन वन लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड की पड़ जाती है और डुअल डिस्क का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख टेन थाउजेंड और ON-ROAD ये आपको तकरीबन वन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड की पड़ती है। दोस्तों बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप देखने को मिलता है जो आप पहले के मुकाबले काफ़ी अच्छा लगता है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और डिसेंट इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर अवेलेबल होते हैं। बाइक के डायमेंशंस की बात करें तो 800 mm की इसमें आपको सीट हाइट मिलती है, 180 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 147 केजी इसका क्रैब वेट है और 12 लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलता है। 159.7 सीसी का single cylinder oil cooled B S six compliant engine इसमें आपको मिलता है, जिसमें आपको 15.6 bhp की पावर और 14.12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। हालांकि इसका जो पावर टॉर्क वो पहले के मुकाबले थोड़ा इंक्रीज हो गया है और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर 5 मिलते हैं। दोस्तों चैसी की बात करें तो double cradle split stiff frame chassis इसमें आपको मिलती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाता है। टायर की बात करें तो सामने आपको 90 सेक्शन 90 का टायर मिलता है और पीछे आपको 110 सेक्शन 80 का टायर मिलता है। दोस्तों ब्रेकिंग की बात करें तो डुअल डिस्क में आपको ये बाइक अवेलेबल होती है और इसमें आपको पेटल डिस्क ब्रेक मिलते हैं with standard single channel ABS. Number three पर आती है बजाज पल्सर एन एस वन दोस्तों जो एन एस वन सिक्सटी है वो अपने सेगमेंट की सबसे पावरफुल बाइक है। इसमें आपको 17.2 bhp का पावर मिलता है और 14 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है। तो ये अपने 160 सीसी सेगमेंट की सबसे पावरफुल बाइक बन जाती है। अगर लुक्स की बात करें तो ठीक है, इस बाइक का लुक एकदम बढ़िया है, नेकेड सेगमेंट में ये बाइक आती है, टिपिकल इसका डिजाइन है, लेकिन इसका जो लुक है वो एकदम पुराना सा हो गया, आउटडेटेड हो गया और बजाज इसमें कुछ ना कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस करके इसको धक्का लगा रही है। तो मुझे लगता है कि अब बजाज को इसके लुक्स में थोड़ा बहुत चेंजेस करना चाहिए, क्योंकि बजाज ने इसी लुक्स में एन एस वन ट्वेंटी फाइव को भी लॉन्च कर दिया है और उसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है 93,000 और ON-ROAD आपको तकरीबन वन लाख सेवन थाउजेंड की पड़ जाएगी। तो अगर आपका बजट थोड़ा कम है और अगर आप एन एस वन सिक्सटी नहीं ले पाते हो तो फिर आप एन एस वन ट्वेंटी फाइव की तरफ जा सकते हो। लेकिन मैं तो यही कहूँगा कि थोड़े पैसे मिलाकर आप एन एस वन सिक्सटी की तरफ जाओ, क्योंकि इसमें आपको परफॉर्मेंस और पावर काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है। दोस्तों बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें, सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलता है, पायलट लैंप्स मिलते हैं, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और डिसेंट बल्ब इंडिकेटर इसमें आपको अवेलेबल होते हैं। बाइक के डायमेंशंस की बात करें, सेवन नाइन्टी एम एम की इसमें आपको सीट हाइट मिलती है, वन सेवेंटी सेवन एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 12 लीटर की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी और 151 केजी इसका क्रैब वेट है। इंजन इसमें आपको 160 सीसी का single cylinder oil cooled BS six compliant engine मिलता है, जिसमें आपको 17.2 bhp की पावर और 14 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर्स 5 अवेलेबल हो जाते हैं। दोस्तों चैसी इसमें आपको पेरीमीटर फ्रेम में अवेलेबल होती है। सामने आपको telescopic with anti friction bush suspension मिलता है और पीछे आपको Nitrox monoshock absorber with cluster suspension देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो इसमें आपको डुअल डिस्क अवेलेबल होते हैं with standard single channel ABS। तो ये तो थी Bajaj Pulsar N S one sixty. Number two पर आती है T V S Apache R T R two hundred four V. दोस्तों यही एक 200 सीसी की बाइक है जो आपको 1.5 लैक्स में अवेलेबल हो जाती है। हालांकि इसका जो सिंगल चैनल एबीएस वाला वेरिएंट है वही आपको 1.5 लैक्स में अवेलेबल होता है। जो डुअल चैनल एबीएस वाला प्राइस है वो कम से कम 1.54 लैक्स तक जाता है। इस बाइक की प्राइसिंग की बात करें तो उसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh twenty nine thousand ex showroom Delhi और On-ROAD प्राइस इसका one lakh forty eight thousand on road Delhi. तो ये On-ROAD प्राइस का ये रहने वाला है। दोस्तों इस बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें, सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और डिसेंट बल्ब इंडिकेटर इसमें आपको मिलते हैं। और इस बाइक में आपको फीचर्स भी ढेर सारे मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें आपको ब्लूटूथ की स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी देखने को मिलती है और इसमें आपको तीन मोड्स भी अवेलेबल होते हैं, पहला स्पोर्ट मोड, दूसरा अर्बन मोड और तीसरा रेनी मोड। और दोस्तों ये जो मोड्स हैं इनका जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है वो एकदम अलग अलग है। अगर आप स्पोर्ट मोड पर राइड करोगे तो पावर रहेगा ट्वेंटी बी एच पी और अगर आप अर्बन या रेनी मोड पर राइड करोगे तो पावर रहेगा अराउंड सेवनटीन बी एच पी। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। लेकिन अगर बात करूँ ये फीचर्स की तो ये फीचर आपको हायर सेगमेंट की बाइक में देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर टीवीएस ने 200 सीसी की बाइक में दिए हैं और इतने कम प्राइस में आपको ये फीचर्स दिए हैं। और फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको एडजस्टेबल ब्रेक मिलता है और इसमें आपको एडजस्टेबल क्लच भी देखने को मिलता है और इस बाइक में आपको स्लीपर क्लच भी अवेलेबल होता है जो आपको एन एस टू हंड्रेड जैसी बाइक में भी देखने को नहीं मिलता और ना ही ड्यूक 200 जैसी बाइक में देखने को मिलता है। लेकिन अपाचे आपको ये सारे फीचर्स बहुत ही कम प्राइस में ऑफर कर रही है, जो कि एकदम शॉकिंग न्यूज़ है। इसमें आपको इतने सारे फीचर मिलते हैं जो कि आपको और दूसरी बाइक में नहीं मिलते। तो ये बाइक मुझे लगता है कि आपको लेना चाहिए। दोस्तों इसके डायमेंशंस की बात करें तो इसमें आपको 800 mm की सीट हाइट मिलती है, 180 mm की इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, 12 लीटर्स की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और 152 केजी इसका क्रैब वेट है। इंजन इसमें आपको मिलता है 197.75 सीसी का single cylinder oil cooled B S six compliant engine, जिसका जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है वो इसके मोड्स के हिसाब से अलग है। अगर आप स्पोर्ट मोड पर ऐड करोगे ट्वेंटी बी एच पी और अगर आप रेनी या अर्बन मोड पर ऐड करोगे तो अराउंड सेवनटीन बी एच पी। दोस्तों चैसी इसमें आपको double cradle split stiff frame में अवेलेबल होती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलते हैं जिनको आप अपने मर्जी से एडजस्ट भी कर सकते हो और पीछे आपको मोनोट्यूब मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। दोस्तों टायर की बात करें, सामने आपको 90 सेक्शन 90 का टायर अवेलेबल होता है और पीछे आपको 130 सेक्शन 70 का टायर अवेलेबल होता है। दोस्तों बात करें इसके माइलेज की तो इस बाइक से आप अराउंड 40 टू 45 के एम पी एल तक का माइलेज क्लेम कर सकते हो। दोस्तों बात करें इसके ब्रेकिंग की तो इसमें आपको सामने 270 mm के पेटल डिस्क ब्रेक मिलते हैं और पीछे आपको 240 mm के पेटल डिस्क ब्रेक अवेलेबल होते हैं with standard single channel ABS.
नंबर वन पर आती है होंडा हॉर्नेट 2.0। दोस्तों, इस बार हॉर्नेट में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है। In terms of looks, in terms of performance इस बाइक को काफ़ी अच्छा अपग्रेड दिया गया है। बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड और On-ROAD ये आपको तकरीबन वन लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड की पड़ जाती है। दोस्तों, बात करें इसके डायमेंशंस की तो 800 mm की इसकी सीट हाइट है, 167 mm का इसका ग्राउंड क्लियरेंस है, 12 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और 142 केजी इसका वेट है। बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसकी जो ब्राइट है वो एकदम अप टू द मार्क है। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको एलईडी में अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पर होंडा ने भी क्वालिटी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। दोस्तों, बात करें इंजन की तो इसमें आपको मिलता है 181 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine, जिसका मैक्स पावर है 17.8 bhp और मैक्स टॉर्क है 16 न्यूटन मीटर का और नंबर ऑफ गियर इसमें आपको 5 अवेलेबल हो जाते हैं। दोस्तों, अगर पावर टू वेट रेशो देखा जाए तो इस बाइक का एकदम बढ़िया है। बात करें इसके चैसी की तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चैसी अवेलेबल होती है और इसमें आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलते हैं, वो भी फ्रंट में आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन फ्रंट में मिल जाते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन अवेलेबल होता है। टायर की बात करें तो सामने आपको 110 सेक्शन 70 का टायर मिलता है और पीछे आपको 140 सेक्शन 70 का टायर अवेलेबल होता है। दोस्तों, ये बाइक आपको डुअल डिस्क में अवेलेबल होती है, जैसे कि सामने वाला डिस्क जो है वो आपको 276 mm का होता है और पीछे वाला 220 mm का होता है with standard single channel ABS। तो दोस्तों, ये थी कुछ बाइक्स जो आपको 1.5 लैक्स में On-ROAD इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। हालांकि आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आप कौन सी बाइक को लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। और आपको यहां पर मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा तो जाओ मुझे वहां जाके फॉलो करो और अगर आपको वहां कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.